कॉमेडियन और एक्टर कपिल शर्मा को आज एक good news मिली है कपिल की पतनी गिन्नी चतरत ने एक नन्ही परी को जन दिया है कपिल और गिन्नी चतरत एक बेटी के माधा पताब बन गए हैं इसकी जानकारी कपिल शर्मा ने ट्वीट करके दी कपिल ने लिखा कि हमारे बेटी सभी को प्यार जै माता दी कबल के इस tweet के बाद उन्हें लगातार बदाय संदेश मिल रहे है गुरू रंधावा और भुवन बाम ने कबल शर्मा को पिता बनने पर सबसे पहले बदाइ दी है गुरू रंधावा ने tweet कर कबल शर्मा को बदाई देते हुए लिखा कि बधाई पाजी अब मैं ओफिशली चाचा बन गया हूँ कपिल शर्मा ने अक्टूबर में बेबी शावर पार्टी रखी थी जिसमें कहीं से रिप्स के साथ साथ दे कपिल शर्मा शो उनके कोस्टास भी मौजूद थे यही नहीं कुछ दिनों पहले कपिल गिन्नी को बेबी मून के लिए कराड़ा भी लेकर गए थे बता दे कि गिन्नी और कपिल के मिलाकात कॉलेज में हुई थी वे दोनों रोज मिलने लगे गिन्नी रोज कपिल के लिए खाना बढा कर लाती थी कपिल के दोस्त ने बताया कि वो तुम्हें बहुत पसंद कर दी है इसके बाद कपिल मुंबई आये और दोनों की बीच बात बंद हो गए लेकिन जब कपिल लाफ्टर चैलेंज शो में सिलेक्ट हुए तो गिन्नी को फोन किया और फिर से बातचीत होने रगी इसके बाद जब कपिल ने कॉमेडियन के तौर पर अपनी जगह पुखता कर ली तो दोनों ने शादी कर ली अब दोनों की घर एक नन ही पर ही आई है जिसकी जानकारी कपिल ने अपने ट्वीट के जरिये दी है उस ट्वीट को रीट्वीट भी किया जा चुका है और कई सितारों ने कपिल और गिन्नी को बदाई दी है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस तबेल आइकन फूर मोर अपडेट्स